बुर्जुमॉर्णिंग दोस्तो ओम शान्ति दोस्तो आज मैं आपसे मांच्छा के बारे में बात करने जा रहे हूँ वो कहते हैं ना अगर सोच अच्छी मांच्छा अच्छी तो आप कुछ अच्छा सोचोगे और दिमाग भी स्वस्त रहेगा इसके विपरीत सोच बुरी, मानसिक्ता बुरी तो आप हमेशा नकरात्मक या गलत ही सोच होगे और दिमाग बिमारी का घर बन जाएगा तो हम अच्छे की तरफ चलते हैं और मानसिक रूप से स्वस्त कैसे रहे? समझते है दोस्तो एक दुखद केस के माध्यम से बताना चाहूंगी कि मानसिक रूप से स्वस्त रहना कितना ज़रूरी है और रहने के लिए उपाय क्या हो सकते हैं? वो भी बताऊंगी दोस्तो ये हादसा किसी के साथ भी हो सकता है अठारा लाग का पैकेज यानी डेर लाग महीना दोनों बच्चे डीपय से वढ़ते थे ये केस इंदोर के सौफट वेर इंजीनियर के साथ गटित गटना है वर्क फ्रम होम की सुविधा थी तो काम के साथ शेयर बजार में भी ट्रेडिंग का दंदा कर रहे थे पिछले मैंने नौकरी गई और इस मैंने पूरी परिवार के खुद कुशी जबकि मां को पेंशन मिलती थी सुष्राल वालों की भी आर्तिक सिती अच्छी थी तो भी उन्होंने टेंशन में आकर नकरात्मक सोच अपना कर खुद कुशी कर ली क्योंकि उनकी किसी वज़े से नौकरी छूट गई घाटा हो गया उनके शेयर मार्केट में डाउननेस हो गई और साथ के साथ जब नकरात्मक सोच हो जाती है तो नौकरी भी छूट जाती है जब से ये खबर मैंने पड़ी मन व्यथित है इसी पर कुछ विचार एकनौमी जैसी हालत है अभी और हजारों लाखों लोगों की नौकरी जाएगी कल को मेरी नौकरी भी जा सकती है वैसे भी जैसे जैसे उमर और सेलरी बढ़ती जाती है पुरारी नौकरी जाने की संभावना उतनी ही ज्यादा और नई नौकरी मिलने की संभावना उतनी ही कम रहती है तो इसके लिए क्या करें अपने मानसिक्ता को अपने दिमाग को स्वस्थ करने की कोशिश करें यानि कि सकरात्मक सोचने की कोशिश करें तो कैसे हम अपने मानसिक्ता को स्वस्थ रख सकते हैं पहला बचत जिसका कोई आज भी कोई विकल्प नहीं है जी हाँ दोस्तों आपकी सेलरी दो लाख हो या बीस हजार की एक निश्चित रकम हमेशा बचाएं कम से कम छे महीने का बफर स्टॉक तो रखे ही अपने साथ अगर आप डेल लाख महीना कमाने के बावजूद नौकरी जाने के महज एक महीने के भीतर आतमेता कर लें आपका डेविट और क्रेडिट कार्ड खाली हो जाए तो मानिये कहीं न कहीं गलती आपकी भी रही होगी क्योंकि आपने पैसा बचाया नहीं और एक दम से आपको घा गाल हो गए तो बचत जरूर करें शौक के हिसाब से नहीं जरुरत के हिसाब से रहें जी हाँ दोस्तों लोगों के पास जब पैसा आ जाता है न तो अपनी शौक भी बढ़ा लेते हैं लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए हमें जो है अपनी जरुरत को मान के चलना चाहिए ना की शौक दोस्तों आदत मत पा लिए ब्रांडिट कपड़े पहनना, रेस्टरों में खाना मॉल और मल्टी प्लेक्स में जाना अच्छा लगता है, लेकर इनके बगेर जिंदगी नहीं रखती आप यह सोच अगर मैं नहीं जाओंगा तो मेरा क्या स्टेंडर्ड रहेगा स्टेंडर्ड को मत देखिए आप अपनी जरूरत को को देखिए अगर इस मस्ती में कटोती की जाए तब भी आपकी लाइफ में कोई फरक नहीं पड़ेगा क्या आपकी मस्ती कम हो गई तो आपके कोई फरक पड़ रहा है नहीं बलकि आपकी जरूरते और अच्छे से पूरी होंगी माबाप आज भी पैसे से ज़्यादा आपको चाहते है जी हाँ दोस्तों क्या हो गया अगर आप बड़े हो गए अगर आप अपने माता पिता की अपनी को अपनी आर्थिक स्थिती की सही जानकारी देंगे तो आपको आर्थिक स्थिती आर्थिक और भावनात्मत दोनों तरह के मदद मिलेगी उनसे मदद मांगकर आप छोटे नहीं हो जाएंगे आत्मしますन्मान भार वालों के लिए होता है घर वालों से मदद मांगने में नाख छोटी नहीं हो जाएगी इन दोर वाले केस में भी मा को पेंशन मिलती थी सस्राल वाले भी मदद कर सकते थे लेकिन मदद मांगी होती तो न बोस की गाली खा सकते हैं तो अपनों से मदद मागने में क्या बुराई है जब कि बहुत दुबार वाला होता है। खांदानी प्रॉपर्टी दोस्तों आप भले ही बचत नहीं करते हैं लेकिन आपके माता-पिता और दददादी ऐसे नहीं थे। अपनी सीमित कमाई के बावजूत बचत कर कुछ प्रॉपर्टी जोड़ी होती है। गाओ में कुछ जमीन जरूर होती हैं तो याद रखिये कोई भी प्रॉपर्टी या जमीन जायधा जिन्दिगी से बड़ी नहीं है। मुसीबत के वक्त उसे बेचने में कोई भी पुराई नहीं है। धैरिया और धीरच। दोस्तों आपकी कमपनी के गेट पर सेक्यूरिटी गार्ट तैनात रहता है। उनमें से ज़्यादातर की सेलरी दस या बीस हजार के बीच रहती है। देश में आज भी ज़्यादातर लोग बीस हजार रुपए महिने से कम ही कमा पाते हैं। कभी सुनाएं किसी कम सेलरी वाले को आर्थिक वज़े से आत्मयक तक करते हुए। खुदकुशी का रास्ता अमोमन ज़्यादा सेलरी वाले लोग और व्यापारी ही चुनते हैं। क्योंकि वह अपने शौक में कमी नहीं करते हैं। वह सोस्ते हैं। पैसा आ गया है चलो हम यह भी कर लें वह भी कर लें। यह भी खरीड़ें। और एक दम से उनके पैसा खतम हो जाता है। क्योंकि उरने करजा भी लिया होता है। वह सोस्ते कर देंगे, लटा देंगे यह है। जो भी वोटएवर है। तो जब एकदम से उनके पास पैसा खतम होता है तो उनके पास और कोई रास्तर नहीं बचता इसलिए बचा कर रखें हालात का सामना करें दोस्तो इसमें कोई शक नहीं कि आजकल प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने का फैशन्ट है लेकिन सरकारी स्कूल अभी भी पूरी तेरा खत्म नहीं हुए याद रखिए आप में से कई लोग सरकारी स्कूल में पढ़कर ही यहां तक पहुँचे है अब भी कई लोग हैं जो सरकारी स्कूल में पढ़कर UPSC क्रैक कर रहे है इसलिए कर नौकरी रहे तो बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ने को बेज़ती मत समझी यह आजको तो सरकारी स्कूली बहुत अच्छे बन गए है प्राइवेट स्कूलों के मुकाबले मुकाबला कर रहे हैं करने के कोशिश कर रहे हैं हो सकता है शुरूला में पच्च को अजीव लग Bears कि हमें तो सरकारी स्कूल हों पढ़ा रहे हैं लेकिन बाद में वो भी समझ जाएंगे कि हाँ सरकारी स्कूल भी खराब नहीं है लचीला पन रखे दोस्तो अगर आपको पिछली नौकरी में 75,000 या 1,000,000 रुपे सेलरी मिलती थी तो जुरूरी नहीं कि नई में भी इतनी ही सेलरी मिले मार्किट में नौकरी का भोर संकट है और इस गलत फैमी में मत रही है कि आप बहुत तैलेंटेड हैं तैलेंट बहुत हद तक मालिक और बौस के भरोसे पर रहता है अगर उन्होंने मान लिया कि आप talented है, तो आप फिर talented हो, लेकिन अगर उनके दिमाग में नहीं set हुआ, तो आप कुछ भी कर लो, तो भी आप बिवकूफ हो, एक बार रोड पर आगे ना, तो talent धरागा धरा रह जाएगा, आप से talented लोग market में खाली गूम रहे हैं, तो इसलिए कभी भी घमन न करें अप experience मिलेगा, अनुभव मिलेगा और साथ के साथ praise मिलेगी, और सफलता का स्वाद, दोस्तों यह एक बहुत ही महत पूर्ण विशे है, इसको हम सभी को पूरा करना चाहिए, हमारे जीवन में सफलता का जितना महत वेना, उतना ही और सफलता का भी होना चाहिए, हमें अपने आ सफलता मिलती रहे, तो और सफलता का स्वाद, हमें हमारे बच्चों को बच्पन में ही सिखा देना चाहिए, अगर आप बच्चे के साथ कोई गेम खेल रहे हैं, कुछती लड़ रहे हैं, तो उस गेम में हमेशा उसको जिताना नहीं है, उसे हराए भी एक दो बार, और उस नहीं है, लेकिन उस असफलता और हार से कैसे बाहर निकलना है, वो भी सिखाए, उसे बताए कि सिख्के के दो पहलू होते हैं, कभी एक उपर रहता है, तो कभी दूसरा उपर रहता है, अधार्त समय हमेशा एक सा नहीं रहता, आखरी बात, जहां से शुरू किया था, वही पर खतम कर रही हूं, खुद कुशी किसी भी हालात में कोई विकल नहीं है, हर रात के बाद एक नई सुबह होती है, हर सुख के बाद दुख, और दुख के बाद हमेशा सुख आता है, धहरे बनाए रखें और उपर वाले पर विश्वास रखें, सब कुछ आसान है अगर ठान लिया जाए, मानसिक रूप से मजबूत बनते हुए, आईए सुनते हैं, दस विचार, पैसा जितना ज़्यादा आता है, जिन्दगी की जंग, लड़ने की ताकत उसी अनुपात में कम होती जाती है, पैसा कमाएं, लेकिन जीवटता को भी जिन्दा रखिये, एमर्ज ये निर्भर करता है, किस पर, किसने डाटा, क्यों डाटा, कैसे और कितना डाटा, किस के सामने डाटा, हमारे मन के खाओ और उनका मरहम दूसरों के वेवार पर निर्भर करता है, ये हमारा ब्रहम है, नहीं, ये केवल हमारे उपर ही निर्भर है, कि हम उसको किस तरह से ले या फिर एक समझ के रूप में लेते हैं कि हमें कलती के उपर समझाया जा रहा है दुनिया की ताकत वर चीज है लोहा जो सब को काट देता है लोहे से ताकतवर है आग जो लोहे को पिगला देती है आग से ताकतवर है पानी जो आपको बुझा देता है और पानी से ताकतवर ह इनसान जो उसे पी जाता है इनसान से ताकतवर है मौत जो उसे खा जाती है और मौत से भी ताकतवर है दुआ जो मौत को भी टाल देती है तो इन सभी को समझ के आगे बढ़ें हर माता पिता ये सोचते है मैं अपने बच्चों को वह दूँ जो मुझे नहीं मिला हर माता पिता ये सोचते हैं मैं अपने बच्चों को वह दूँ जो मुझे नहीं मिला ये सोच बहुत अच्छी है लेकिन उससे पहले अपने बच्चों को वह दे जो आपको मिला था आंत्रिक शक्ती, स्थिर्ता, धैरता जीवन जीने की मर्यादाएं और संसकार तब ही वो जो मन चाहा पा सकते हैं Confidence ये नहीं है कि लोग आपको पसंद करेंगे ही Confidence ये नहीं है कि लोग आपको पसंद करेंगे ही Confidence ये है कि जब वो पसंद ना भी करें तब भी आप ठीक हो महान सफलता पाने के लिए तो हजारों बार फेल होना पड़ता है अगर पहली ही बार में सफलता मिल जाती तो यकीनन हर गर में बिल गेट्स होते याद रखिये रास्ते जितने कठिन होंगे मन्जिल उतनी ही खूपसूरत होगी दान देने से पहले अपने कमजोर भाई को सहारा दें क्योंकि आपके दान की ईश्वर से जादा आपके भाई को स्रूरत है अच्छे लोगों की इज़त कभी कम नहीं होती सोने के सो टुकुडे भी करोगे ना फिर भी कीमत कम नहीं होती इंसान तब समझदार नहीं होता जब वे है बड़ी बड़ी बाते करने लगता है बलकि वे समझदार तब कहलाता है जब वे चोटी चोटी बाते हैं समझने लगता है भरोसा खुद पर रखें तो ताकत बन जाता है और दूसरों पर रखें तो कमजोर ही बन जाती है दोस्तों इसलिए हमेशा पहले खुद पर भरोसा करें अगर आप खुद पर भरोसा करते हो तो यकीन है आप दूसरे पर भी उतना ही भरोसा कर सकोगे आजके लिए प्लैक दोस्तों आप शान्टी